मेरा नाम तनवीर आलम है, आप Headlines Bihar देख रहे हैं। Holi का त्यौहार है, मगर बिहार में राजनीति जो है वो रुक नहीं रही है। राजद विधायक भाई वीरेंद्र है जिन्होंने Nitish Kumar को फिनिश करने का फिनिश करने की बात कही है। ज़रा सुनिए भाई वीरेंद्र किस तरीके से Holi के मौके पर Nitish Kumar को फिनिश करने की बात कह रहे हैं। क्या सर, Holi है, शुभकामनाएं देंगे Nitish Kumar को और बुराई की अंत होती है, क्या लगता है बिहार में क्या होगा?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ है कि मुख्यमंत्री का पद अब इनको जाने वाला है और माननीय मुख्यमंत्री इतनी बौखलाहट में हैं कि हर किसी को कहते हैं कि बता देंगे, इन पर केस करो। मुख्यमंत्री लोकतंत्र में हर आदमी को विरोध करने का अधिकार है, अपनी बातों को रखने का अधिकार है। इतना जल्दी मुख्यमंत्री जी आप हड़बड़ी में, चूँकि इनको पता चल जाएगा, चल गया है कि 2020 में हम जाने वाले हैं, इसलिए बौखलाहट में ये सब चीज़ें बोलने का काम करते हैं।
भी इस बात का समर्थन करते हैं।
देखिए, तेजस्वी प्रसाद यादव जी ने कहा है बिहार को विशेष राज्य का दर्जा, क्योंकि ये लोग राजनीति कर रहा है, केवल सिर्फ और सिर्फ Nitish Kumar ji और एनडीए के लोग, बीजेपी के लोग राजनीति के अलावा कुछ नहीं करता है। और बिहार कोई डबल इंजन की सरकार है, अब किससे मांगते हो आप? बिहार को विशेष राज्य का दर्जा मिलना चाहिए और आज से नहीं, एक जमाने से ये मांग हो रहा है। तो या तो लगता है कि माननीय मुख्यमंत्री बिहार की जनता को बुर्बक बना रहे हैं और मुख मूर्ख समझ रहे हैं, और हम लोगों ने जोरदार तरीके से सदन और सदन के बाहर में बिहार को विशेष राज्य का दर्जा देने की मांग किया है। हमारे नेता तेजस्वी प्रसाद यादव ने हमेशा ये बात को इंगित करने का काम किया है। अब बिहार की जनता को Holi की शुभकामना देना चाहेंगे और इसमें सभी धर्म के लोग मिलकर और शांति से Holi मनाने का काम करें। और ये मिल्लत का Holi है और भाई सभी धर्म के लोग मिलकर इस Holi को मनाने का काम करते हैं। मैं सबसे शुभकामना देना चाहता हूं कि शांति से Holi मनाने का काम करें।
विधायक भाई वीरेंद्र बता रहे हैं कि इस होलिका दहन में Nitish Kumar का भी सर्वनाश हो जाएगा। 2020 में Nitish Kumar की वापसी नहीं होने वाली है। वहीं तमाम मुद्दों पर भी भाई वीरेंद्र ने अपनी बातों को रखा। उन्होंने बोला कि विशेष राज्य का दर्जा जो है वो हमेशा से हमारा मांग रहा है, मगर Nitish Kumar की सरकार जो है वो डबल इंजन की सरकार है, आखिर क्यों नहीं वो बिहार को विशेष राज्य का दर्जा दिला पाती है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहे Headlines Bihar के साथ। अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी सब्सक्राइब कर ले ताकि तमाम छोटी बड़ी खबरें आप तक सबसे जल्दी पहुंच सके।